जय भोलेनाथ, जय शिव शक्ति। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज हम एक मंथली रीडिंग बनाने जा रहे हैं फॉर the Sagittarius sign, यानी कि धनु राशि के लिए, और देखेंगे आने वाला ये जो महीना है आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। बात करेंगे पहले आपकी लव लाइफ की, फिर बात करेंगे करियर की, and in the end we will pull some cards for guidance. जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, I welcome you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की reading on a very positive note और देखते हैं क्या चेंजेस आ सकते हैं इस महीने। पहले हम ओवरऑल एनर्जी चेक करेंगे फॉर ऑल you people जो भी इस टाइम देख रहे हैं इस वीडियो को। Okay, for all you people मुझे ऐसा लगता है like you are praying for something, ठीक है, आप प्रे कर रहे हैं एंड um, हो सकता है कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में थोड़ा सा डिफेंसिव हो रहे हैं किसी चीज़ को लेके, you know like you are broken from inside, या हो सकता है कुछ किसी चीज़ की वजह से बरिड, वरिड है, सॉरी, ठीक है। मे बी हो सकता है कि कुछ आपने अंदर से you know like जैसे एक इंसान होता है बहुत uh, चोट खाई हो या पास्ट में कुछ ऐसा हुआ हो, but still he is fighting, लेकिन थोड़ा सा डिफेंसिव मोड मुझे दिखाई दे रहा है। चाहे आपकी वर्क लाइफ है, चाहे यू नो डोमेस्टिक लाइफ है, रिलेशनशिप है, मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं आप स्ट्रगल ज़रूर कर रहे हैं, but still you are fighting, still you are moving on and you are praying somewhere. कहीं ना कहीं आप प्रे कर रहे हैं कि चीज़ें ठीक हो जाएं, स्मूथ हो जाएं। You are really working hard, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स भी पुट कर रहे हैं, जो भी है, रिगार्डलेस ऑफ जो भी सिचुएशन है, ठीक है, and regardless of the gender, चाहे आप मेल है फीमेल है, ठीक है। गोइंग थ्रू अ ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है आप लोगों के लिए it's a period of change, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें मुझे लग रही हैं फॉर ऑल you people. चलिए अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की। अ, कैसी जाने वाली है आपकी लव लाइफ इस महीने? आपके पर्सन की एनर्जी चेक करेंगे आपकी, और फिर देखते हैं क्या आउटकम हो सकता है for this month. Okay Sagittarius, let me tell you, अपने इमोशंस को होल्ड कर रहे हैं। मतलब मुझे ऐसा लगता है strength card, maybe it's about कि सिचुएशन स्टक है, कहीं ना कहीं आके रुकी हुई है, ठीक है। आप हो सकता है चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हो, को, कोई हो सकता है आपसे कम्युनिकेशन करने की कोशिश कर रहा हो, या आप चाहते हैं कुछ चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाए लेकिन स्टक है। और मुझे आ, ऐसा लग रहा है it's about taking time, ठीक है, टेकिंग लाइक वेट करना किसी के मैसेज का या चीज़ों के सॉर्ट आउट होने का, मुझे ये आप लोगों के लिए दिखाई दे रहा है। On the other hand it's yes it's about पहले भी व्हेन आई वाज शफलिंग, इससे पहले भी तो I got a devil card, that means it's about hiding things. हो सकता है आप लोगों का जो रिलेशनशिप हो या कुछ चीज़ें हों आपको ना पता हो रिलेशनशिप में। फॉर एग्जांपल आपके पर्सन किसी के साथ डील कर रहे हों या आप लोगों का आ, मुझे ऐसा लगता है इट्स अबाउट कोई मैरिड हो आप दोनों में से, आप आपके पर्सन कोई भी हो सकता है, हिडन थिंग्स, हिडन एजेंडास या आ, कुछ चीज़ें ऐसी हों जो आपके पार्टनर लाइक कुछ आपसे हाइड कर रहे हो और आपको ना पता हो, ठीक है। तो ये चीज़ भी मुझे टॉक्सिक बिहेवियर, ठीक है, जो आपके पार्टनर का आपको बहुत ज़्यादा इश्यूज लाइक तंग करता है, ठीक है, ये चीज़ें हो सकती हैं। ओके, मूविंग अहेड, मुझे ऐसा लगता है कि अगेन होल्डिंग ऑफ इमोशंस, आपके पर्सन भी अपने इमोशंस को होल्ड कर रहे हैं एंड uh, हो सकता है मैरिड हो, अगर आप मैरिड हैं तो मे बी चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोई कोशिश कर रहा है, चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कर रहा है, सेलिब्रेशन चल रही है। हो सकता है कि आपके पार्टनर की लाइफ में कुछ ना कुछ चल रहा हो, वो चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से, लेकिन स्टिल कहीं ना कहीं वो उनकी एनर्जी थोड़ी सी मुझे ऐसा लगता है कि pull back, they pull back a lot because of the situation, because of the third party. यहाँ पे कुछ ना कुछ थोड़ा सा टेंशन चल रही है। uh, और सितंबर मंथ में मुझे ऐसा लग रहा है टेकिंग टाइम, सोच रहा है, आप भी सोच रहे हैं, आपके पार्टनर भी सोच रहे हैं कि क्या चल रहा है, क्या आगे चल के क्या अच्छा होगा, ठीक है, और बात आगे करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, किस तरीके से आगे बढ़ानी चाहिए, जगलिंग चल रही है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि if you are in a love relationship, आप किसी का वेट कर रहे हैं आ, तो मुझे डेफिनेटली ये दिखाई देता है कि होल्डिंग ऑफ इमोशंस, ठीक है, अगर आप इस ऐसी किसी सिचुएशन में हैं, बिकॉज हर किसी की सिचुएशन अलग होती है, कोई सिंगल है, <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, कोई मैरिड है, सो वट एवर, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि आप अगर लव रिलेशनशिप में हैं तो इमोशंस को होल्ड किया जा रहा है और अपने आप तक रखा जा रहा है, स्टक सिचुएशन दिखाई दे रही है। हालांकि आपके पार्टनर मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं रिकन्सिलेशन के बारे में सोचते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर आप मैरिड हैं, फैमिली लाइफ है आपकी, तो मुझे अगेन वही दिखाई दे रहा है, you are putting lot of efforts, ठीक है, और आप ऐसा नहीं है लाइक आप यू आर बीइंग स्ट्रॉन्ग, अपने इमोशंस को एक साइड पे रख के you are putting effort in this, ठीक है, सिचुएशन, लेकिन समहाउ लाइक कुछ ना कुछ आप रियलाइज़ कर रहे हैं और आपके जो पार्टनर हैं, आपके जो हस्बैंड, आपके जो स्पाउस हो सकते हैं, मुझे लगता है कि वो भी अपनी तरफ से यू नो हालांकि थोड़ा बहुत है उनके अंदर वो चीज़, वो अपने इमोशंस को यू नो कुछ हो सकता है उनको कई कई लोगों में हो सकता है उनको ड्रिंकिंग या स्मोकिंग या यू नो ऐसी कोई हैबिट हो, लेकिन स्टिल मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग ठीक कर रहे हो सब, मतलब दोबारा से रीस्टार्ट कर रहे हो, ठीक करने की कोशिश कर रहे हो, ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। And it's about coming together and सितंबर मंथ में आप लोग सोच रहे हो, एनालाइज कर रहे हो सिचुएशन को कि क्या आप लोगों के लिए बेहतर है, ठीक है, ब्रिंगिंग टुगेदर। और कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ लोग हो सकता है कि कपल्स अगर हैं आप, तो मुझे ऐसा लग रहा है मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, थिंकिंग। और अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं तो again it's about taking time, सोच रहे हैं, आ, मतलब एनालाइज कर रहे हैं। एक साइलेंस का पीरियड मुझे दिखाई दे रहा है uh, आप लोगों के रिलेशनशिप में। सो uh, बने रहिएगा। In the end we will pull some cards for guidance, ठीक है, क्या गाइडेंस है फॉर ऑल you people. अब बात करते हैं करियर की for all the Sagittarius people. Career wise it's about taking you know burden, मुझे ऐसा लगता है something is coming towards you, कुछ चीज़ें हैं, sun, that means you are like कुछ आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कुछ पॉजिटिव चेंजेस, ठीक है। और सितंबर मंथ में मुझे लगता है वर्क प्रेशर बहुत है, किसी चीज़ का प्रेशर दिखाई दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि या तो हो सकता है कि आपका काम तब्दील हो रहा है, चेंज, ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, कुछ ना कुछ चेंजेस आ रहे हैं and you are taking lot of you know pressure. और कुछ ना कुछ इट्स अबाउट चेंज हो सकता है, इट्स अबाउट मूवमेंट हो सकता है। आप प्रे कर रहे थे आ, कि कुछ चीज़ें चेंज हो जाएं, या आप you know wait कर रहे थे कि लाइक ट्रैवल करना चाह रहे हो, इस चीज़ के लिए भी आप या कुछ शिफ्ट करना, कुछ भी, ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। आ, लेकिन मुझे एक चीज़ और भी दिखाई दे रही है, that is कि अगर आप किसी के साथ कुछ मिलके काम कर रहे हैं या कुछ है, then there may be some sort of like you know heart break या कुछ ऐसा हो सकता है। और आप कुछ कुछ नया भी सोच रहे हैं करने के लिए, ठीक है। अ, अगर आपकी कहीं साइड बाय साइड कोई बात चल रही थी, कोई डील चल रही थी या कुछ ऐसा सोच रहे थे, ठीक है, समथिंग न्यू, तो हो सकता है कहीं आपको शायद आ, कुछ टाइम के लिए लाइक वो होल्ड पे हो जाए, ऐसा भी कुछ हो सकता है। लेकिन नेवर माइंड, मुझे ऐसा लगता है कि आप फिर से you will take a leap of faith, ठीक है, फिर से आप उस चीज़ के लाइक दोबारा से रीस्टार्ट करेंगे एंड दिस टाइम मुझे ऐसा लगता है कि it will be successful for you, जो भी आप आगे चल के करेंगे। लेकिन कुछ ना कुछ तो है, uh, कुछ ना कुछ तो आपकी तरफ आ रहा है, चाहे वो uh, सम हो सकता है कुछ पॉजिटिव भी हो, ठीक है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इट्स अबाउट कि आपने कहीं अप्लाई कर रखा था, या इट्स अबाउट कि आप इस चीज़ के लिए प्रे कर रहे थे, ठीक है, और वो चीज़ आ रही है। Uh, कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि करियर वाइज एक बैलेंस आता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। देखिए जनरल रीडिंग है, सबको मैच नहीं कर सकती है, बार बार मैं ये बोल रही हूँ, ठीक है।
It's about your energy कि आप किस एनर्जी में हैं। कुछ लोग हैं जो ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू निकल रहे हैं, चेंज, ठीक है, जिन्होंने uh, बहुत ज़्यादा अपने आप को चेंज किया है, अपने आप पे काम किया है, फोकस किया है, ठीक है। So some sort of balance is coming towards your career, ठीक है, करियर में भी और स्पेशली लव लाइफ में भी मुझे ऐसा लग रहा है। Sagittarius पीपल के लिए कुछ नया भी हो सकता है, ठीक है। आ, कुछ लोगों के लिए हो सकता है, जैसा मैंने बोला कि कुछ टाइम लग सकता है, ठीक है। मान लीजिए कि आपने आज कुछ एफर्ट डाला है किसी चीज़ में, मुझे ऐसा लगता है आ, कि आगे चल के वो ज़रूर होगा। हो सकता है it's like कि कुछ टाइम लग जाए, और कुछ लोगों के लिए कि ये महीना अच्छा जाने वाला है फॉर your career, ठीक है। और हाँ, प्रेशर, मुझे वर्क प्रेशर थोड़ा दिखाई दे रहा है, something positive, something happy, justice मिलेगा, न्याय मिलेगा। शायद लास्ट टाइम भी मैंने आपको uh, शायद यही यही कहा था, ठीक है। तो कुछ uh, बाकी अगर आप कोई किसी के साथ कुछ काम मिलके कर रहे हैं तो मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगी uh, कि whatever you are doing, बहुत सोच समझ के, और you have to be super like active, ठीक है, और अपने आप लाइक बिल्कुल ध्यान से आगे बढ़ना है, सोच समझ के, ठीक है, स्मार्ट, ये चीज़ें मुझे लग रही हैं। चलिए अब हम कार्ड्स पुल करेंगे फॉर गाइडेंस कि एंजल्स आपको क्या गाइड करना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं। मुझे some I don't know, some way I am feeling positive, happy, और मे बी हो सकता है कि ठीक है अगर टाइम लग भी रहा है तो कोई बात नहीं, आगे चल के सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो अगर आप इस सिचुएशन में हैं और अगर आप ऐसा सोच रहे हैं then it is a very good thing, क्योंकि मुझे लग रहा है, देखिए sometime <laughs> I don't believe this, वही मैं आपसे बात कर रही थी and same cards we have, ठीक है, we have consciousness. तो कुछ लोग इस जोन में हैं जो कि मैं पहले बोल रही थी कि yes you are in that zone. Then we have harmony, ठीक है, peace and harmony. Then we have existence, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ कि you are doing good, ठीक है, आप अपने लव लाइफ में, अपने करियर में you are doing great, ठीक है, आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आप इस चीज़ को बिलीव कर रहे हैं, आप ट्रस्ट कर रहे हैं, सरेंडर कर रहे हैं टू द डिवाइन, ठीक है, और आप कंटेंट फील कर रहे हैं कि yes this is my place, कुछ ऐसी चीज़ है, आप किसी चीज़ में बिलीव करते हैं। एक uh, आपको मैंने शायद अभी पहले भी बोला था that you are praying a lot, you are a spiritual person, और आपने आप किसी चीज़ को, किसी सुपर पावर में, किसी में डिवाइन में, ठीक है, आपके कोई गुरु हो सकते हैं, भगवान हो सकते हैं, आप उनमें सरेंडर कर रहे हैं एंड you trust कि येस वो जो करेंगे अच्छा करेंगे तो फिर अच्छा ही होगा, then that is a very good thing और that is working for you, ठीक है।
Consciousness, then we have harmony. It's about कि uh, जब हम सोच लेते हैं, जब हम अपने आप के साथ कनेक्ट करते हैं, जब हम अपना माइंड बना लेते हैं कि यस अब हम अपने दिल की आवाज़ सुनेंगे, जो होगा अच्छा ही होगा, और फिर हम सरेंडर कर देते हैं, तो फिर अच्छा ही होता है, क्योंकि आप अपने अपने आप से कनेक्ट करते हैं, अपने आप को सेल्फ लव, तो वो जोन अगर है आपका तो डरने की कोई बात नहीं है, you are on a right track. Then we have existence, ठीक है। चाहे देखिए मैं ये बोलूँगी कि if your love life जो भी सिचुएशन है, ठीक है, अगर आप एक बार बिलीव करते हैं कि नहीं जो होगा अच्छा होगा और जो हुआ है पास्ट में वो मेरे अच्छे के लिए ही हुआ है, तो automatically things start working for you, चाहे जैसे भी, ठीक है। वो आपका काम नहीं है, वो मैं हमेशा कहती हूँ कि वो भगवान का काम है, तो let it be. So that's all we have. I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई हो, because it was a such a beautiful reading और मुझे बहुत अच्छा लगा। और अगर आप ऐसी एनर्जी में हैं then I am happy for you. So wish you all the best. मिलती हूँ next time, till then take care, bye, अपना ख्याल रखिए।